Jai Hind teachers, this is Munish Kumar and I welcome to all of you in this video. So teachers, in this video we are going to learn about some sentences which are generally used in ClassroomConversation. So teachers, आज हम इस वीडियो में कुछ सेंटेंसेस को सीखने जा रहे हैं जो कि हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के द्वारा दौरान आमतौर पर क्लास में यूज़ करते हैं। सो फॉर एग्जांपल कुछ सेंटेंसेस है यहाँ पर, जैसे पहला सेंटेंस है तुम्हारा ध्यान कहाँ है। ये सेंटेंस हम जनरली क्लास में कहते हैं बच्चों को कि तुम्हारा ध्यान कहाँ है, जब बच्चा ध्यान नहीं दे रहा होता। या हम पूछते हैं क्या तुम्हें समझ में आ गया। ये सेंटेंस हम जनरली यूज़ करते हैं टीचर्स जब हमें बच्चों से फीडबैक लेनी हो कि क्या आपको जो मेरा समझाया वो समझ में आ गया। मुझे चौक ला कर दो, इसी तरह एक और सेंटेंस बनता है मुझे चौक ला कर दो। तो ऐसे ही हम कहते हैं कि ऐसा दोबारा मत करना। कई बार क्लास रूम में कोई बच्चा गलती करता है, शरारत करता है, तो हम उस बच्चे को बोलते हैं उस कि ऐसा आपने दोबारा नहीं करना है, ओके। तो इसी तरह हम कई बार बच्चों को डांटते हैं, कुछ नेगेटिव मोटिवेशन जिसको बोला जाता है, तो हम कहते हैं कि पिछले बैच तुमसे सौ गुना अच्छे थे, कि जो क्लासेस मैंने पहले पढ़ाई हैं वो आपसे सौ गुना अच्छी थी। ऐसी एक और सेंटेंस हम यूज़ करते हैं कि बोलो मत नहीं तो मैं एब्सेंट लगा दूँगा, कि आपने बोलना नहीं है नहीं तो मैं आपकी क्या करूँगा, एब्सेंट लगा दूँगा। तो इसी तरह कुछ सेंटेंस, एक सेंटेंस और बोलते हैं ढंग से बैठो, यह तुम्हारा क्लासरूम है, तुम्हारा घर नहीं, ठीक है। और एक और सेंटेंस बोलते हैं जब तक सभी चुप नहीं होंगे हम शुरू नहीं करेंगे। तो मीन्स टू से इस तरह के सेंटेंसेस टीचर्स हम जनरली डेली यूज सेंटेंसेस है टीचर्स के द्वारा, जो कि क्लास में लेसन के प्रेजेंटेशन के समय, डिसिप्लिन मेंटेन करने के समय, होमवर्क देने के समय हम जो यूज़ करते हैं। तो इन सभी सेंटेंसेस को आज हम इस वीडियो में सीखेंगे। Okay, so how can we use this sentences, how can we say in English all of this sentences, we will learn in this video. So let's get started. So आगे तो आज के हमारा टॉपिक रहेगा SpokenEnglishCourse का ClassroomConversation for teachers. Okay, आगे बढ़ने से पहले टीचर्स ये मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो आप आज ही और अभी लाइक और सब्सक्राइब कीजिए मेरा YouTube channel Munish Kumar the Educator, ताकि इस तरह की और वीडियोस आप तक पहुंच सके। सो, चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सभी को नमस्कार, सभी को नमस्कार। तो टीचर्स जब हम क्लास में जाते हैं तो बोलते हैं सभी को नमस्कार, तो हम क्या कहेंगे, good morning everyone, good morning everyone.
नेक्स्ट इज आप आ, आप सब आज कैसे हो? आप सब आज कैसे हो? तो टीचर्स ये भी हम क्लास में यूज़ करते हैं कि आप सब कैसे हो, तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? How are you all today, how are you all today. Next है कल का दिन कैसा रहा? कल का दिन कैसा रहा, तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? How did you spend yesterday, how did you spend yesterday, कि आपने कल का दिन कैसे बिताया। ओके, तो उसके बाद हम अटेंडेंस लेते समय कहते हैं कि सबसे पहले मैं अटेंडेंस लेता हूँ, सबसे पहले मैं अटेंडेंस लेता हूँ। तो इसको हम कहेंगे let me take your attendance first, let me take your attendance first. या हम कई बार बोलते हैं कि क्या अटेंडेंस, अटेंडेंस ले लें, हम कहते हैं क्या हम सबसे पहले अटेंडेंस ले लें, सबसे पहले अटेंडेंस कर लें। तो उसके लिए हम, हमने क्या यूज़ करना है, कौन सा सेंटेंस यूज़ करना है? Shall we take attendance, shall we take attendance. Next है, कई बार हम क्लास में डिसिप्लिन करने के लिए बच्चों को बोलते हैं कि बोलो मत नहीं तो मैं एब्सेंट लगा दूंगा, बोलो मत नहीं तो मैं एब्सेंट लगा दूंगा। तो इसके लिए हमने क्या यूज़ करना है? Don't talk or else I will put absent mark, don't talk or else I will put absent mark. Next हम पूछते हैं अटेंडेंस लेते समय कि आज कौन एब्सेंट है। While we are taking attendance, we, uh, we generally ask the, uh, students that, uh, who is absent today या how many students are absent today. तो उसको हमने किस तरह बोलना है, आज कौन एब्सेंट है, उसको बोलना है who is absent today या who is not here today. दोनों में से कोई भी सेंटेंस आप यूज कर सकते हो। आज कौन एब्सेंट है, who is absent today या who is not here today. Next, क्या रजनी आज एब्सेंट है? कई बार हम किसी बच्चे, कोई बच्चा हमें दिखाई नहीं दे रहा, हम पूछते हैं क्या वो एब्सेंट है आज, तो उसके लिए क्या यूज़ करेंगे? Is Rajni absent today, is Rajni absent today. Next is वह कहाँ गया है, वह कहाँ गया है, तो उसके लिए यूज़ करेंगे वेयर हैज़ ही गॉन। अगर बॉय है तो वेयर हैज़ ही गॉन, और अगर गर्ल है where has she gone. Let's move ahead. Next is कल तुम एब्सेंट क्यों थे?
अब कई बार हम अटेंडेंस लेते समय बच्चों को कहते हैं कि भाई आप कल क्यों नहीं आए थे, कल क्यों आप एबसेंट थे, तो आपने क्या पूछना है, Why were you absent yesterday? Why were you absent yesterday? कल तुम एबसेंट क्यों थे? Why were you absent yesterday? So teachers, this is my humble request to all of you that please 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 repeat these sentences with me. आप इन सेंटेंसेस को मेरे साथ रिपीट करते जाएं ताकि आपकी भी प्रैक्टिस हो सके। सिर्फ देखने से और सुनने से कुछ नहीं होगा। English should be come in your my, in your mouth. आपके इंग्लिश जो है आपके माउथ पे आनी चाहिए। Okay, so please try to speak with me. Why were you absent yesterday? Next है, कल तुम्हें क्या हुआ था? कल तुम्हें क्या हुआ था? तो हम पूछ, पूछ लेते हैं कि भाई क्या हो गया था कल, कल आप क्यों नहीं आए थे? तो उसका आएगा what happened to you yesterday? What happened to you yesterday? Next है, कई बार बच्चा कई तरह के एक्सक्यूजेस करता है, झूठ बोलता है, तो हम कहते हैं, हमें पता लग जाता है कि झूठ बोल रहा है कि सर मैं बीमार था, सर हमारे ये काम था, सर मुझे वो काम था, इस तरह ना। तो हम कह सकते हैं झूठ मत बोलो, मुझे बताओ असल में क्या बात हुई। तो झूठ मत बोलो को क्या कहेंगे? Don't say lies. Don't say lies. झूठ मत बोलो, don't say lies. मुझे बताओ असल में क्या बात हुई। Tell me what happened actually. Don't say lies, tell me what happened actually. Next is, क्या अब ठीक है? क्या अब ठीक है? तो इसको पूछेंगे इज इट ओके नाउ? क्या अब ठीक है? Is it okay now? Next, रोज आने की कोशिश करो। जब हम बच्चे को मोटिवेट करते हैं कि बेटा आपने रोज आना है, छुट्टी कम से कम लो, तो उसके लिए हम कहेंगे try to come regularly. Try to come regularly. Next is, छुट्टी कम से कम करो। छुट्टी कम से कम करो, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे maintain minimum your absenteeism. Maintain minimum your absenteeism. Next, कई बार कोई बच्चा सुबह सुबह आता है जब क्लास में, कई बार काफ़ी उदास, काफ़ी सैड सा, काफ़ी मायूस सा नज़र आता है, तो हम उससे पूछते हैं कि क्या बात, आप इतने उदास क्यों हो ना? तो सेंटेंस है, तुम इतने उदास क्यों दिखाई दे रहे हो? तुम इतने उदास क्यों दिखाई दे रहे हो? Why are you looking so dull? Why are you looking so dull?
Next है, क्या कुछ गलत हो गया? ये भी हम सेंटेंस टीचर्स स्टूडेंट से पूछते हैं कि आप इतने उदास क्यों हो, क्या कुछ गलत हो गया, क्या हुआ? So we can use this sentence, is anything wrong with you? Is anything wrong with you? Next है, ओके चलो पाठ स्टार्ट करते हैं। Okay let's start the lesson. Okay let's start the lesson. चलो नेक्स्ट पूछ के हम कहते हैं कि सभी आराम से बैठ जाओ ताकि हम शुरू कर सकें। सभी आराम से बैठ जाओ ताकि हम शुरू कर सकें। Settle down now so we can start. Settle down now so we can start. Next है, मैं आपके चुप होने का इंतज़ार कर रहा हूँ। तो इस तरह का सेंटेंस ही हम कई बार यूज़ करते हैं जब बच्चे चुप ही नहीं करते। हम लेसन स्टार्ट करना है हमने, means to say, but students are not looking to be quiet ना। सो हमने क्या यूज़ करना है उसके लिए, I am waiting for you to be quiet. I am waiting for you to be quiet. Next है, जब तक सभी चुप नहीं होंगे हम शुरू नहीं करेंगे। तो ये भी हम बच्चों को डांटने के लिए कई बार बोलते हैं कि जब तक सभी चुप नहीं होंगे हम शुरू नहीं करेंगे। हम बच्चों को डिसिप्लिन करने के लिए कहते हैं कि भाई एक बार सभी चुप कर जाओ ताकि हम लेसन स्टार्ट करें, उसके बाद हम जो ClassroomConversation है it is two way process, right. तो टीचर्स भी बोलते हैं, स्टूडेंट्स भी बोलते हैं, बट कई बार हम जब पाठ को स्टार्ट करना होता है, कोई बात कहनी होती है, तो बच्चे अगर बीच में बोल रहे हैं तो हम उनको डांटते हैं, बोलते हैं कि भाई चुप करो। अगर नहीं चुप करते हम कहते हैं कि हम तो खड़े हैं, जब तक आप चुप नहीं करोगे हम आगे नहीं बढ़ेंगे। तो उसके लिए क्या यूज़ करना है, we won't start until everyone is quiet. We won't start until everyone is quiet. Next is, मुझे बताओ पिछली क्लास में हमने क्या डिस्कस किया था। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे tell me what we discussed in previous class. Tell me what we discussed in previous class. Next है, कौन बताएगा कल मैंने क्या पढ़ाया था। कौन बताएगा कल मैंने क्या पढ़ाया था। Who will say what I taught you yesterday. Who will say what I taught you yesterday.
Next is आज मैं वहीं से पाठ शुरू करूँगा या करूँगी। आज मैं वहीं से पाठ शुरू करूँगा या करूँगी। तो इसके लिए हमने क्या यूज़ करना है? Today I would like to continue the lesson. Today I would like to continue the lesson. Next, अब हम लेसन स्टार्ट कराते तो हम बच्चों कहते हैं कई बार कि अपनी बुक्स निकालो, अपनी बुक्स निकालो। Take out your text books, take out your text books. Next is page number सताईस खोलो। पेज नंबर सताईस या एक्स वाई जेड जितना भी, कोई भी पेज नंबर है, जब आप खोलने को बोलते हो तो आपने यूज़ करना है turn on page number twenty seven, turn on page number twenty seven. Next is तुमने किताब क्यों नहीं खोली है? तुमने किताब क्यों नहीं खोली है? Why don't you open the book? Why don't you open the book? Next है, क्या कोई पढ़ सकता है कि मैंने ब्लैक बोर्ड पर क्या लिखा है? क्या कोई पढ़ सकता है कि मैंने ब्लैक बोर्ड पर क्या लिखा है? Can anyone read what I have written on black board? Can anyone read what I have written on the black board? Next है, मुझे चौक ला कर दो। मुझे चौक ला कर दो। Bring me a piece of chalk. Bring me a piece of chalk. Please लिख लीजिए। Write down please. Write down please. साफ साफ लिखो। Write neatly. Write neatly. क्या सबने कॉपी कर लिया? तो जब हमने ब्लैक बोर्ड पे टीचर्स हम कोई काम लिखवाते हैं तो उसके बाद हम कहते हैं कि भाई ब्लैक बोर्ड से उतार लिया है सबने, सबने लिख लिया है क्या, सबने वहाँ से पे, कॉपी पेस्ट कर लिया है? तो उसके लिए हम क्या बोलेंगे? Has everyone copied? Has everyone copied? So teachers, this is my humble request. Again I am requesting you to repeat this sentences as well as the PPT is going on. जैसे जैसे पीपीटी आगे बढ़ रही है इन सेंटेंसेस को रिपीट करते जाइए, क्योंकि सिर्फ देखने और सिर्फ सुनने से कुछ नहीं होएगा। Language is a skill and skill can be acquired only with the help of four skills. Four skills are listening, speaking, reading and writing. So अगर आप साथ में, साथ में स्पीकिंग भी करोगे, इसको लिसनिंग कर रहे हो आप, वॉच रीडिंग भी कर रहे हो, साथ साथ में अगर आप लिसन करोगे, राइट डाउन करोगे, देन आपकी फोर की फोर स्किल्स काम कर रही होंगी इस time. So please you are listening to me as well as you are reading the PPT, as well as I will I would like to request you that, uh, you also, uh, try to speak them out as well as, uh, try to note them down. Okay, Let's move ahead. क्या मैं इस तरफ से मिटा दूं? तो कई बार ब्लैक बोर्ड को हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, तो हम कहते हैं कि भाई ये वाला पार्ट हटा दें, मिटा दें इसे। तो ब्लैक बोर्ड को मिटा को अगर हम कुछ मिटा रहे तो उसको इरेज नहीं बोलना, हम इरेज बोल रहे बोलते जनरली, उसको हमने बोलना है rub. Shall I rub this side? क्या मैं इस तरफ से मिटा दूं? Shall I rub this side? मुझे ध्यान से सुनो, मुझे ध्यान से सुनो। Listen to me carefully, listen to me carefully. जो मैं कहता हूं करो, जो मैं कहता हूं करो। Do what I say, do what I say. यह किसको पता है? ये ये सेंटेंस हम कई बार यूज़ करते हैं बच्चों को, जब हम कुछ पीके टेस्टिंग करना चाहते होते हैं, जब स्टार्ट करते हैं कोई भी चैप्टर, तो हम कहते हैं भाई ये किसको किसको पता है, ये किसको आता है। तो इसके लिए हमने सेंटेंस यूज करना है who knows it, who knows it. Next is क्या तुम्हें समझ में आ गया? क्या तुम्हें समझ आ गया? Did you get it, did you get it means ये भी सेंटेंस हम टीचर्स कई बार यूज़ करते हैं, जब भी हम कुछ पढ़ाते हैं, कुछ समझाते हैं, साथ में हम पूछते हैं, समझ आ गया, समझ आ गया, आगे बढ़ें। Did you get it, will we move ahead, shall we move ahead. Means to say इस तरह के सेंटेंसेस हम यूज़ करते हैं क्लासरूम में। नेक्स्ट है, अब मैं एक चित्र बना रहा हूं। Now I am going to draw a picture, now I am going to draw a picture. इस पिक्चर में आप क्या देखते हो? What do you observe in the picture, what do you observe in the picture. क्या कोई इस प्रश्न का उत्तर दे सकता है? Can anyone answer this question, can anyone answer this question. अब मैं जो बताने जा रहा हूं वह बहुत जरूरी है। What I am going to say now is very important. What I am going to going to say now is very important. इस प्रश्न का उत्तर कौन देगा? Who will answer this question, who will answer this question. अपने हाथ खड़े करो। तो स्टूडेंट टीचर्स कई बार हम जब क्वेश्चन, कई बच्चे से क्वेश्चन पूछते हैं तो हम कहते हैं भाई बोलना नहीं है, जस्ट अपने हाथ खड़े करो। तो हमें क्या कहना है? Raise your hands, raise your hands. सभी खड़े हो जाओ, सभी खड़े हो जाओ। All stand up, all stand up. तुम्हारा ध्यान कहाँ है? तो कई बार कई बच्चा होता है जो ध्यान नहीं दे रहा, तो हम उसको दोबारा उसी टॉपिक पे लेने के आने के लिए उसका ध्यान हम पूछते हैं कि क्या हो रहा है, what is going on, तुम्हारा ध्यान कहाँ है? तो हम क्या कहेंगे, where is your attention, where is your attention. क्या यह सुपरमार्केट है? ये, ये सेंटेंस हम जनरली यूज़ करते हैं कई बार। कई बार हम बहुत ज़्यादा इरिटेट होकर बोलते हैं कि क्या मंडी लगी है यहाँ पे, क्या ये सुपरमार्केट है? So we say, we can say, is this a supermarket, is this a supermarket. क्या तुम ड-, क्लास में ढंग से पढ़ नहीं सकते? क्या तुम क्लास में ढंग से पढ़ नहीं सकते? Can't you study properly in the class, can't you study properly in the class. अगर तुम बात करना चाहते हो तो मेरी क्लास से बाहर जाकर बात करो। अगर तुम बात करना चाहते हो तो मेरी क्लास से बाहर जाकर बात करो। तो ऐसा हम इस तब बोलते हैं जब कोई बच्चा रुक ही नहीं रहा, लगातार बात कर रहा है, हम रोकते जा रहे हैं, फिर हम मीन्स टू से उसको थोड़ा डिसिप्लिन करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए बोलते हैं कि अगर आपने बात करनी है तो क्लास से बाहर जाओ और वहाँ पे बात करो। So we use the sentence, if you want to talk please get out of my class and talk. If you want to talk, अगर आप बात करना चाहते हो, if you want to talk तो मेरी क्लास से प्लीज़ बाहर जाओ और बात करो। Please get out of my class and talk. Next is, अगर तुमने होमवर्क नहीं किया तो मेरी क्लास में मत आना। अगर तुमने होमवर्क नहीं किया तो मेरी क्लास में मत आना। Don't enter my class if you haven't done your homework. Don't enter my class if you haven't done your homework. Next is, पिछले बैच तुमसे सौ गुना अच्छे थे। पिछले बैच तुमसे सौ गुना अच्छे थे। इसका आंसर है previous batches were hundred times better than you. Previous batches were hundred times better than you. Next है, तुम हंस क्यों रहे हो? Why are you laughing, why are you laughing. ढंग से बैठो, यह तुम्हारा क्लासरूम है, तुम्हारा घर नहीं। तो ढंग से बैठो, सिट प्रॉपरली, सिट प्रॉपरली, यह तुम्हारा क्लासरूम है। This is a classroom, तुम्हारा घर नहीं, not your living room. Sit properly, this is a classroom, not your living room.
नेक्स्ट है, जब तुमने बातें ख़त्म कर ली तो मुझे बता देना। Tell me when you all have finished talking. Tell me when you all have finished talking. तो टीचर्स ये सेंटेंस हम तब यूज़ करते हैं जब क्लास बहुत ज़्यादा इनडिसिप्लिन हो रही है, बातें ख़त्म ही नहीं हो रही है, अननेसेसरी टॉक चल रही है, गपशप चल रही है, तो इरिटेट होके हम कई बार बच्चों को बोल देते हैं कि जब आपने अपनी सारी बातें ख़त्म कर ली ना मुझे बता देना। तो इससे होता क्या है, सारी क्लास अपने आप चुप हो जाती है, शांत हो जाती है। ठीक है, सो ये भी कुछ स्ट्रेटेजी होती है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस की, जिसमें हमने जो 40 का 35 स्टूडेंट्स या 40 स्टूडेंट्स का बैच है उसको हमने, हमने टीचिंग करनी होती है, उसको हमने एक बार एक तरह से हमने अटेंटिव करना होता है अपनी तरफ। नेक्स्ट है, तुमने अपना होमवर्क क्यों नहीं किया? तो इसका, इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, why didn't you do your homework. Why didn't you do your homework. I think ये तो हम, ये सेंटेंस तो हम चार पांच बार कम से कम क्लास में यूज़ कर लेते हैं एक दिन में, क्योंकि जितने बच्चों को पढ़ाते हैं उसमें से कुछ बच्चे होते हैं जो काम पूरा नहीं करते, तो हम पूछते हैं why didn't you do your homework. तो इसके साथ ही हम पूछते हैं तुमने सारा दिन क्या किया, तो उसके लिए क्या यूज़ करेंगे, what did you do the whole day. What did you do the whole day. Next है, ऐसा दोबारा मत करना। हम बच्चों को वार्निंग करते थे कि कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आज आपने की है, आज आपने होमवर्क नहीं किया, कोई बात नहीं, आज मैं छोड़ रहा हूँ, बट ऐसा दोबारा नहीं होना चाहिए। So we use the sentence don't let it happen again. Don't let it happen again. ऐसा दोबारा मत करना, don't let it happen again. Next है, आज के लिए यही है। आज के लिए यही है। That's all for today. That's all for today. And the last one है टीचर्स, इस टॉपिक के बारे में कोई डाउट। इस टॉपिक के बारे में कोई doubt. Any more doubts regarding the topic. Any more doubts, doubts regarding the topic. हम अगली क्लास में इसी लेसन को आगे पढ़ेंगे। We shall continue the lesson in next class. We shall continue the lesson in next class. बहुत बहुत धन्यवाद, कल मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, कल मिलते हैं। Thank you very much, see you tomorrow. Thank you very much, see you tomorrow. So this is all for today dear teachers, and thanks for watching this video. And if you like my video, don't forget to like and subscribe my YouTube channel Munish Kumar the Educator. So thank you, thank you very much.